तो बताइए मुझे क्या हुआ था?
पापा जी मेरे लिए क्या लेकर आए हो?
तुमने अपना होमवर्क पूरा कर लिया?
बहुत पहले।
बहुत बढ़िया। और ये रहा इनाम टन टन।
जब भी आप बाहर जाते हो उसके लिए मीठा लेकर आते हो। मेरे लिए क्या? मुझे भी मिठाई पसंद है।
पापा को क्या हो गया?
अरे क्या हुआ? आप ठीक तो है ना? ठीक तो है ना आप? क्या हुआ? आप ठीक हो ना? आप ठीक हो ना?
ठीक हूँ। मैं ठीक हूँ अब। मैं ठीक हूँ। घबराने की कोई बात नहीं। बस अपच हो गया है।
ओ सुबह से ही आपको अपच हो रहा है। कुछ दिक्कत है तो हमें फ़ौरन डॉक्टर के पास जाना चाहिए।
कुछ नहीं, चिंता मत करो। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ठीक है।
ये बहुत अच्छी बात है कि आप अस्पताल चले आए। मुझे बताइए कि आपने क्या क्या महसूस किया था?
मुझे बेचैनी महसूस हो रही थी, जैसे मेरे सीने में कुछ जकड़न हो।
अच्छा, क्या आपको कहीं और दर्द हुआ था?
हाँ, मेरे जबड़े में भी दर्द था।
अच्छा।
मुझे लगता है ये सिर्फ़ मेरे पेट की परेशानी है।
डॉक्टर साहब, इन्हें बहुत पसीना आ रहा था।
देखिए, बहुत से लोग इसे सीने में जलन या गैस समझने की भूल करते हैं। आपके परीक्षणों से पता चलता है कि दिल को खून की कमी होने के कारण आपको सीने में दर्द हुआ था। अगली बार जब आप इनमें से कुछ महसूस करें या कोई और लक्षण जैसे कि आपके कंधे, हाथ, पेट में दर्द का एहसास, सांस फूलना, चक्कर आना या जी मचलाना महसूस हो तो ये दिल का दौरा हो सकता है। याद रखें कि यह हमेशा दर्द नहीं होता है। क्या आप सिगरेट, हुक्का, सिगार या बीड़ी पीते हैं?
ऐसा कुछ नहीं है सर, बस कभी कभार ले लेता हूँ।
डॉक्टर साहब, ये रोज़ाना बहुत सिगरेट पीते हैं। आपको क्या लगता है तो मुझे सिगरेट की गंध नहीं आती?
चिंता ना करें, आपका शुक्रिया कि आप इन्हें यहाँ ले आईं और अब हम इनका इलाज शुरू कर सकते हैं। देखिए सर, आपको सिगरेट पीना बंद करना चाहिए। यह आपके दिल और फेफड़ों के लिए बहुत खतरनाक है। अपने स्वास्थ्य के लिए और अपने परिवार की खातिर आपको अब इसे बंद कर देना चाहिए। इसके लिए आप अपने नज़दीकी सरकारी अस्पतालों के नशा मुक्ति केंद्रों से मदद ले सकते हैं।
डॉक्टर साहब, ये हफ़्ते में तीन चार बार शराब भी पीते हैं।
आपका बीपी ज़्यादा है, जिसकी सबसे बड़ी वजह सिगरेट और शराब पीना है, और कोलेस्ट्रॉल का स्तर सामान्य है, क्योंकि मधुमेह या हाई बीपी की बीमारी वाले लोगों को दिल का दौरा पड़ने का खतरा ज़्यादा होता है। आपका वज़न सामान्य रहे, दिन में कम से कम 30 मिनट व्यायाम करें और स्वस्थ आहार लें।
डॉक्टर साहब, दोबारा हुआ तो क्या करें?
लेकिन उन्हें जल्दी से नज़दीकी अस्पताल ले जाएँ। 108 पर कॉल करें। चेस्ट पेन हो तो एक एक टैबलेट लिख कर दूँगा और ज़ुबान के नीचे रखो।
ये टैबलेट देने के बाद कुछ खाने को दे सकते हैं?
खाने पीने के लिए कुछ नहीं देना है।
ठीक है ठीक है डॉक्टर साहब, ये ठीक तो हो जाएँगे ना?
जो कुछ मैंने बताया है उसी को फॉलो करेंगे तो ठीक हो जाएँगे।
ठीक है डॉक्टर, मैं वादा करता हूँ।
अभी आप घर जाइए, कोई प्रॉब्लम हो तो फ़ोन कर सकते हैं।
धन्यवाद डॉक्टर साहब।